हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस प्रीमियर लीग मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा आर्सेनल वर्सेस ब्राइटन के बीच। मैच का वेन्यू होगा आर्सेनल एंड किक ऑफ होगा रात में 9 पीएम पे। तो आर्सेनल इस सीजन इनका परफॉर्मेंस प्रीमियर लीग में बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव रहा है। एक टाइम में पॉइंट्स टेबल में टॉप में चल रहे थे, लेकिन बीच में दो तीन मैचेस अच्छे नहीं गए, जिस वजह से स्लिप अप हो गया। अभी ये टीम जो है सेकंड स्पॉट में आ गई है। फिलहाल आर्सेनल के अब तीन मैचेस बचे हैं, इनके लिए अगर कुछ भी टाइटल जीतने की होप रखनी है तो ये बचे हुए तीन मैचेस तो इनको जीतने होंगे। साथ ही इनको ये भी प्रे करना होगा सिटी अपने हुए बचे हुए चार मैचेस में लगभग दो मैचेस में पॉइंट्स ड्रॉप करे, जिससे कि ये सिटी से आगे निकल जाए। अब आर्सेनल के लिए थोड़ा मुश्किल जरूर नजर आ रहा है जिस तरह की फॉर्म में सिटी चल रही है, बट स्टिल फुटबॉल में कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। अगर सिटी के एक दो मैचेस खराब जाते हैं तो ये आगे निकल सकते हैं और टाइटल जीत सकते हैं। अभी आर्सेनल सेकंड में है, थर्टी फाइव में इन्होंने ट्वेंटी फाइव मैचेस जीते हैं, छः ड्रॉ चार लॉस हैं, एटी थ्री गोल स्कोर किए, थर्टी नाइन कंसीड किए और एटी वन इनके पॉइंट है। ब्राइटन इनका सीजन भी बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव गया है। अभी ये एट्थ पोजीशन में है, लेकिन इन्होंने औरों के कंपैरिजन में जो इनके आसपास के राइवल्स हैं उनसे दो दो तीन तीन मैचेस कम खेले हैं। फिलहाल थर्टी थ्री में इन्होंने अपने सिक्सटीन मैचेस जीते हैं, सेवन ड्रॉ दस लॉस हैं, सिक्सटी थ्री गोल स्कोर किए, फोर्टी फाइव गोल कंसीड किए और फिफ्टी फाइव इनके पॉइंट है। I think जो ब्राइटन का टारगेट होगा वो होगा फिफ्थ स्पॉट, जिससे कि इनको नेक्स्ट सीजन यूरोपा लीग खेलने को मिल जाए। फिलहाल इस मैच की बात की जाए तो I think यहाँ पे आर्सेनल अपने घर में फेवरेट टीम हो सकती है, लेकिन ब्राइटन ने इस सीजन बड़े बड़े क्लब्स को टक्कर दी है, बड़े बड़े क्लब्स को हराया भी है, तो ब्राइटन को श्योरली आर्सेनल अंडर एस्टिमेट नहीं करेगी। ब्राइटन अंडर डिजर्व भी एक बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव फुटबॉल खेल रही है, बट मैं अभी के लिए बैक आर्सेनल को ही करूंगा। लेकिन अगर यहाँ पे एक ड्रॉ हो जाता है, ब्राइटन आर्सेनल को हरा देती है, तो भी मुझे सरप्राइज नहीं होगा। बट आर्सेनल आप जानते हैं उनकी मोटिवेशन लेवल काफ़ी हाई होगी, बिकॉज ये टीम जो है टाइटल चेस कर ली है। इस वजह से मैं अभी के लिए आर्सेनल को ही बैक करके स्मॉल लीग में अपनी टीम बनाने वाला हूँ। अब मैं एक बार आपको दोनों टीम का लास्ट मैच का रिजल्ट दिखाता हूँ। तो आर्सेनल ने अपने लास्ट मैच में एक और टॉप टीम टू नील से न्यूकासल को हराया। ओडेगार्ड का गोल था, एक ओन गोल था और जॉर्जिनियो का असिस्ट था। जबकि ब्राइटन सरप्राइजिंगली फाइव वन से हार गई, इतने गोल से नहीं हारती। पिछले मैच में एक अलग ही चीज हुई और पांच गोल इन्होंने एवर्टन के अगेंस्ट कंसीड कर दिए, जो एक गोल आया था इनका मैकलिस्टर ने स्कोर किया था। बाकी मैंने आपको बता दिया, ऑल्दो ब्राइटन टक्कर दे सकती है, लेकिन फिलहाल स्मॉल लीग में मैं आर्सेनल को ही बैक करके अपनी टीम बनाने वाला हूँ। सबसे मेन चीज, इस मैच के लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम में अपडेट होगी वो आपको हमारे Telegram Channel में मिलेगी। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम आ जाते हैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले बात आर्सेनल की कर लेते हैं। मेरे अकॉर्डिंग ये फेवरेट्स होंगे अभी मैं इनके मैक्सिमम, यानी कि मैं सिक्स या सेवन प्लेयर स्मॉल लीग में आर्सेनल के ही पिक करूंगा।
तो आर्सेनल के लिए सलीबा एंड जिनचेंको बाहर हैं। अब इनकी प्रोबेबल इलेवन पे नजर डालते हैं। एरॉन रैम्सडेल इनके गोलकीपर होने वाले हैं। चार इनके डिफेंडर होंगे बेन वाइट, किवियोर, गेब्रियल एंड टियर्नी। फिलहाल वैसे मुझे क्लीन शीट का ज़्यादा चांस नहीं लग रहा। मेरे अकॉर्डिंग अगर आर्सेनल जीतेगी भी एक आध गोल कंसीड तब भी कर सकते हैं, बट स्टिल अभी भी मैं मैक्सिमम डिफेंडर उनके होम में आर्सेनल के ही पिक करके चल रहा हूँ, बिकॉज मेरे अकॉर्डिंग फेवरेट टीम आर्सेनल ही होने वाली है। अभी मैं इन चार में कोई तीन पिक कर रहा हूँ। अगर आपको बैलेंस बनाना है तो आप सिर्फ दो पिक करके एक ब्राइटन का भी पिक कर सकते हैं डिफेंडर, जिससे एक बैलेंस बन जाए। फिलहाल इस बैकलाइन में मेरी टॉप थ्री चॉइस है Gabriel, Ben White and Tierney. Gabriel और वाइट तो आई थिंक मस्ट पिक हैं। गेब्रियल वाइट दोनों हेडर में अच्छे हैं, दोनों डिफेंसिवली अच्छे हैं और वाइट राइट बैक पोजीशन से असिस्ट वगैरह भी प्रोवाइड कर सकते हैं। अब टियर्नी में मेरे को कंफ्यूजन है। टियर्नी ऑल दो अटैकिंग वाइज बहुत अच्छे हैं, लेकिन कभी कभी जल्दी सब्सिट्यूट हो जाते हैं। ऑल दो जिनचेंको नहीं हो सकता है पूरा खेल ले, बट स्टिल इनके मिनट्स श्योर नहीं है। दूसरा, कभी कभी ये कंसिस्टेंट नहीं रहते, बहुत कम पॉइंट देते हैं, किसी मैच में अच्छे खासे पॉइंट दे देते हैं। लेकिन अभी के लिए मैं अपना थर्ड डिफेंडर टियर्नी पिक कर रहा हूँ। आप चाहे तो इनके प्लेस में किवियोर को ले सकते हैं। किवियोर भी डिफेंसिवली अच्छे हैं, नए प्लेयर हैं, फुल 90 मिनट मिलेंगे क्योंकि सेलिबा भी नहीं है, बट अभी मेरे थर्ड डिफेंडर यहाँ पे टियर्नी होने वाले हैं। अगर आपको दो पिक करना है, आप व्हाइट और गेब्रियल पिक करना, देन आप एक डिफेंडर ब्राइटन के साथ भी जा सकते हैं। मिडफील्ड में जॉर्जिनियो और झाका खेलेंगे। वैसे मैं दोनों को इग्नोर कर रहा हूँ, लेकिन दोनों बिना गोल असिस्ट के अच्छे खासे पॉइंट देने में केपेबल है। इनफैक्ट झाका तो इस सीजन बीच बीच में रैंडम गोल्स भी मार रहे हैं, लेकिन अभी मैंने जॉर्जिनियो और झाका दोनों को इग्नोर किया है। अब मैं Odegaard, Saka, Martinelli, Gabriel Jesus इन चारों को 100% रिकमेंड करूंगा। चारों का ही सीजन बहुत बहुत इंप्रेसिव जा रहा है। इनफैक्ट ओडीगार्ड तो रेड हॉट फॉर्म में एक अटैकिंग मिडफील्डर होते हुए 15 गोल मार चुके हैं, 7 असिस्ट कर चुके हैं। अगर मैं गलत नहीं हूं तो लास्ट 4-5 मैचेस से लगातार गोल पे गोल इनके आ रहे हैं। मार्टिनेली भी हर मैच में अच्छा कर रहे हैं, हिसूस भी अच्छा कर रहे हैं। ऑल्दो साका के पिछले 1-2 मैचेस से फॉर्म बिगड़ी हुई है, बट आई थिंक आज ये फॉर्म में आ सकते हैं। साका एक वर्ल्ड क्लास प्लेयर है और पेनल्टी टेकर भी है, इस वजह से साका, ओडीगार्ड, मार्टिनेली, हिसूस इन चारों को मैं 100% रिकमेंड करने वाला हूं। और अगर आर्सेनल गोल मारेगी इन चारों में मोस्ट लाइकली गोल स्कोरर हो सकता है। तो फिलहाल ये आर्सेनल की प्रोबेबल 11 थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। पेनाल्टी साका ही लेंगे और बैकअप में हिसूस हैं। और ये मैंने आर्सेनल के सीजन के स्टेट लिखे हैं प्रीमियर लीग के। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिला रहा हूँ, इस मैच की फाइनल टीम या अपडेट के लिए आपको मेरे Telegram Channel से ज्वाइन करना है। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं ब्राइटन की। तो ब्राइटन के लिए सॉली मार्च और वेल्टमैन बाहर हैं। अब इनकी प्रोबेबल इलेवन देखते हैं। जेसन स्टील इनके गोलकीपर होंगे। मेरे अकॉर्डिंग ये ज़्यादा सेव्स कर सकते हैं, ऑल्दो ब्राइटन भी अटैक करती है, आप चाहे रैम्सडेल ले सकते हैं, लेकिन मैं फिलहाल गोलकीपर स्टील को ही पिक करके चल रहा हूँ।
चार इनके डिफेंडर है, ग्रॉस क्योंकि वेल्टमैन नहीं है, तारिक लैम्पटी नहीं है, तो ग्रॉस को as a makeshift right back खेलना पड़ रहा है। इसके अलावा डंक, कॉल्विन एंड स्टोपिनान। ग्रॉस हटा के आपको बाकी तीनों डिफेंडर डिफेंस सेक्शन में मिलेंगे। फिलहाल मैं ब्राइटन का कोई डिफेंडर नहीं ले आ रहा हूँ, बट अगर आप आर्सेनल से सिर्फ दो ही डिफेंडर ले आ रहे हैं तो आप एक डिफेंडर यहाँ से ले आ सकते हैं, वो हो सकते हैं वो हो सकते हैं स्टोपिनान। स्टोपिनान अटैकिंग वाइज तो बहुत इंप्रेसिव है, थोड़ा बहुत डिफेंसिव भी कर लेते हैं। अगर इनको पिक नहीं करना, डंक को भी कंसिडर कर सकते हैं, हेडर में और डिफेंसिवली अच्छे हैं, लेकिन अभी मैं ब्राइटन का कोई भी डिफेंडर पिक करके नहीं गया। मिडफील्ड में मैं ग्रॉस को पिक करूंगा, ऑल्दो ग्रॉस अपनी नेचुरल पोजीशन में नहीं खेल रहे, एज राइट बैक खेल रहे हैं, बट स्टिल ये यहाँ से भी डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, क्रॉसेस वगैरह बहुत करते हैं जिससे चांस क्रिएट के पॉइंट आते हैं, और इस सीजन इन्होंने काफी गोल असिस्ट भी किए हैं, तो मैं अभी के लिए पास्कल ग्रॉस को मिडफील्ड में पिक करके चल रहा हूँ। काइसिडो गिलमर दोनों डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, किसी एक को कंसिडर करना है, काइसिडो एक ऑप्शन हो सकते हैं, लेकिन मैंने अभी के लिए दोनों को इग्नोर किया है। अभी मैं मिडफील्ड में ग्रॉस के अलॉन्ग साइड पिक करूंगा मैकएलिस्टर एंड मिटोमा को। मैकएलिस्टर इनके टॉप स्कोरर हैं, दस गोल मार चुके हैं, पेनल्टी टेकर भी है, बिना गोल असिस्ट के भी अच्छे पॉइंट देते हैं, चांस क्रिएट, डिफेंसिव पॉइंट, तो मैं इनको पिक कर रहा हूँ। और मिटोमा तो मुझे इनके वन ऑफ द बेस्ट या मेरे पर्सनल फेवरेट प्लेयर है ब्राइटन से, बहुत पेसी है, लेफ्ट साइड से अटैक पे अटैक बनाते हैं। आप देखना कभी पीछे से जब ब्राइटन का बिल्डअप होता है वो लॉन्ग बॉल मिटोमा को ही खिलाते हैं या इनकी साइड वाली फ्लैंक में पास करते हैं, और यही इनके most of the attack left से बनाते हैं। तो मैं मिटोमा जिस तरह की फॉर्म में इनको भी हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करने वाला हूँ। अब आपको एनसीसो, एवंस फर्ग्यूसन दोनों यंगस्टर फॉरवर्ड सेक्शन में मिलेंगे, दोनों यंग एक्साइटिंग प्रोस्पेक्ट हैं, दोनों ने बीच में डिसेंट गोल असिस्ट किए हैं, लेकिन मैं फिलहाल दोनों को इग्नोर कर रहा हूँ बिकॉज यहाँ पे फेवरेट आर्सेनल है, और अगर ये दोनों गोल असिस्ट नहीं करेंगे तो ज़्यादा पॉइंट नहीं देंगे। तो ये ब्राइटन की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से भी आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। पेनाल्टी मैकएलिस्टर लेंगे, और ये मैंने ब्राइटन के सीजन के स्टेट लिखे हैं प्रीमियर लीग के। फिलहाल अभी जो मेरी prediction है, मैं एक narrow two one Arsenal victory के साथ जा रहा हूं, लेकिन अगर ये ड्रॉ होता है या ब्राइटन सरप्राइजिंगली आर्सेनल को हरा देती है तो भी कोई बड़ा सरप्राइज नहीं होगा। तो अभी ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने स्टील को पिक किया ब्राइटन से, उनके मैंने तीन डिफेंडर लिया आर्सेनल से, टियर्नी है, वाइट है, गेब्रियल है। यहाँ मैंने ओडिगार्ड साका और फॉरवर्ड में मैंने पिक किया मार्टिनेली और हिसूस को। ब्राइटन से मैंने लिया मैकलिस्टर, मिटोमा और पास्कल ग्रोस को। फिलहाल हम आर्सेनल को बैक कर रहे हैं तो सीवीसी हम आर्सेनल से ही करेंगे। तो गेब्रियल मार्टिनेली, साका, ओडिगार्ड, हिसूस चारों ही अच्छे ऑप्शन है। फॉर्म वाइज जाना है तो आप ओडिगार्ड, मार्टिनेली को करना, लेकिन अभी भी मैं साका को ट्रस्ट करता हूं, तो मेरे कैप्टन अभी भी साका ही है और मैं vice captaincy most probably Martinelli को दूंगा, लेकिन ओडिगार्ड भी एक टॉप वाइस कैप्टनसी ऑप्शन होंगे। इनफैक्ट आप चाहे तो गेब्रियल हिसूस को भी वाइस कैप्टन कर सकते हैं। तो अभी ये मेरी डेमो रफ टीम थी। अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे Telegram Channel से। तो मेरे Telegram Channel का लिंक आपको या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए।